अब से जंगल में जाकर समाधान ढूंढने की जरूरत नहीं है। बस घर बैठे लॉगिन कीजिए
YouTube herbal national channel.
और पाइए अपने सारे समस्याओं का समाधान। अब आयुर्वेदिक दवा पाना है एकदम आसान।
गंभीर खांसी, कभी कभी खांसी में बलगम या खून आना, टीबी, अस्थमा, सीने में दर्द। यह एक आयुर्वेदिक औषधि है जिसका निर्माण रस रसायन परिकल्पना के तहत किया जाता है। इसमें क्षयनाशक और बल्यवर्धक गुण होते हैं। सोना, मोती और सोना भस्म जैसे ताकतवर और गुणकारी रसायनों से बनी यह औषधि टीबी, अस्थमा, बुखार के बाद कमजोरी, उदर विकार आदि में अत्यंत उपयोगी होती है। फेफड़ों और दिल के लिए भी यह दवाई बहुत उपयोगी है। इस औषधि का नाम है मृगांका रस, जो कि आपको आम आयुर्वेदिक दुकानों में मिल जाएगी। यहाँ तपेदिक टीबी के सभी लक्षणों से छुटकारा पा सकते हैं। मृगांक का रस तपेदिक टीबी के लिए एक अच्छा इलाज है, क्योंकि यह आपके शरीर में बीमारी पैदा करने वाले सभी जीवाणुओं को मार सकता है। टीबी रोग एक ऐसी बीमारी है जिसके लक्षणों को समय रहते पहचान लेने पर इसका इलाज किया जा सकता है, और वही बीमारी अगर शुरुआती दौर में ही नजरअंदाज कर दी जाए तो जानलेवा साबित हो सकती है। टीबी के बैक्टीरिया से होने वाली यह बीमारी भारत में काफी आम है। वास्तव में जिस आसानी से यहाँ एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमित पहुंचता है, वह भी एक चिंता का कारण है। वैसे भी मृगांक के रस की क्रिया टीबी के उपचार में उपयुक्त है और यह अकेले माइकोबैक्टीरियम और इससे होने वाले लक्षणों को भी नियंत्रित कर सकता है। औषधि के फायदे। इस औषधि में स्वर्ण भस्मा का इस्तेमाल किया जाता है। स्वर्ण भस्मा जो कि तनाव और कमजोरी के दौरान शरीर के कार्यों को सुचारू रूप से चलता है। स्वर्ण भस्मा अस्थमा की बीमारी में अस्थमा के लक्षणों के रोकने के लिए इस्तेमाल होने वाली दवा है। दवा जो श्वास, घरघराहट, खांसी और सीने में जकड़न जैसे अस्थमा के लक्षणों को रोकने में मदद करती है। पाचन तंत्र को बेहतर करती है, खांसी को नियंत्रित करती है। स्वर्ण भस्मा हृदय से रक्त वाहिकाओं में रक्त प्रवाह को बेहतर करता है और दिल के कार्य को बेहतर बनाता है। लीवर के कार्य को बढ़ाने और उसे हुए नुकसान को कम करता है। औषधि जो इम्यून की प्रतिक्रिया में सुधार लाती है। अनियमित दिल की धड़कन का उपचार करने के लिए औषधि का प्रयोग किया जाता है। ऑक्सीजन आपूर्ति को बढ़ाकर अचानक उठने वाले दर्द को नियंत्रित करने के लिए इन औषधि का उपयोग किया जाता है। होमियोस्टेसिस मतलब किसी अंग या प्रणाली के असामान्य कार्य को ठीक करने के लिए शरीर की प्राकृतिक प्रक्रिया को बनाए रखने और तनाव की स्थिति में शारीरिक क्रियाओं को नियंत्रित करने वाले बायोएक्टिव तत्व पाई जाती है। ये औषधि मुक्त कणों को साफ करके तनाव को कम करने में मदद करती है। बुखार को कम करने वाली औषधि है, जो मांसपेशियों में संकुचन को कम और मांसपेशियों के दर्द से राहत पाने में मदद करती है, जो एसिडिटी का इलाज भी करती है। यह महामृगण रस अधिकांश विषय में दिया जाता है। कृपया याद रखें, अलग अलग मरीज को इसका प्रयोग अलग अलग तरीके से करने को कहा जाता है, इसलिए महामृगंक रस की खुराक रोग कारकों के आधार पर अलग हो सकता है। आइए अब इस औषधि को लेने का तरीका बताते हैं। ये औषधि आप खाना खाने से पहले, ये खाना खाने के बाद कभी भी ले सकते हैं। इस औषधि को शहद के साथ दिन में दो बार लेना चाहिए। इस औषधि को किन लोगों को नहीं लेना चाहिए? प्रेग्नेंट महिलाओं के शरीर में महामृगंक रस के विपरीत प्रभाव भी हो सकते हैं, इसलिए इसको लेने से पहले औषधि के बारे में डॉक्टर से पूरी तरह जानकारी लेना जरूरी होता है। स्तनपान कराने वाली महिलाएं को दुष्प्रभाव महसूस हो सकता है। आपको सलाह दी जाती है कि औषधि का प्रयोग डॉक्टर की देखरेखा में ही करें। धन्यवाद।